नमस्कार, हमारे YouTube channel Safal Study IQ में आपका स्वागत है। तो यहाँ पर झारखंड सरकार के द्वारा 1 दिसंबर 2022 से एक नई प्रक्रिया शुरू की गई है, जिसका नाम है suo moto online mutation की प्रक्रिया, जिसके माध्यम से अब जो है जी आम जनता को अपने ज़मीन के दाखिल खारिज करने के लिए यानी म्यूटेशन करने के लिए जो है विभागीय चक्कर नहीं लगाना पड़ेगा। तो क्या कुछ है suo moto online mutation की प्रक्रिया, हम लोग जानने की कोशिश करेंगे। तो ये शुरू हुआ, याद रखिएगा, 1 दिसंबर 2022 को और झारखंड के मुख्यमंत्री श्री हेमंत सोरेन और साथ में जो है सत्यानंद भोक्ता जी और जो है आलमगीर आलम ये उपस्थित थे और ऑनलाइन इस प्रक्रिया को शुभारंभ किए। तो suo moto online mutation की प्रक्रिया जो है अब 1 दिसंबर 2022 से शुरू हो गई है और आम व्यक्ति भी अब बिना कोई परेशानी उठाए निबंधन के बाद अपने उक्त भूमि का दाखिल खारिज करा सकेगा। मौके पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जो है जुड़े जिला एवं प्रखंड स्तरीय अधिकारियों से कहा गया कि suo moto mutation प्रक्रिया पहली बार झारखंड में लागू की जा रही है। हो सकता है कि प्रारंभ में कुछ तकनीकी दिक्कतें आ सकती है। आप सभी अधिकारी शुरुआती 15 से 20 दिनों तक इस प्रक्रिया पर लगातार नज़र बनाए रखें। कहीं कुछ तकनीकी दिक्कत होने पर विभाग के साथ समन्वय स्थापित करें। तो ये चीज़ जो है कहा गया है झारखंड के मुख्यमंत्री और जो है मेन चीफ सेक्रेटरी के द्वारा। नेक्स्ट है, ग्रामीण क्षेत्रों में प्रचार प्रसार सुनिश्चित करें, ये कहा गया है झारखंड के मुख्यमंत्री के द्वारा कि ये जो नया प्रक्रिया शुरू किया गया है suo moto online mutation की प्रक्रिया, इसे जो है इसे जो है गांव-गांव तक फैलाया जाए, लोगों तक इसकी जानकारी पहुंच सके। इसके क्या कुछ फायदे हैं उसके बारे में हम लोग बात करेंगे, लेकिन उससे पहले जो है हम लोग suo moto mutation की प्रक्रिया का पृष्ठभूमि के बारे में जान लेते हैं। तो भूमि की दाखिल खारिज राजस्व निबंधन एवं भूमि सुधार विभाग के तहत जो है प्रदान की जाने वाली एक नागरिक केंद्रित सेवा है, जिसमें जो है वर्तमान में jharbhoomi पोर्टल के माध्यम से प्रदान किया जा रहा है। इस क्रम में विभाग को यह शिकायत प्राप्त हो रही थी कि भूमि के निबंधन के पश्चात दाखिल खारिज हेतु मेटा डाटा में त्रुटि होने एवं दस्तावेजों के अपलोड नहीं होने के कारण अंचल अधिकारियों द्वारा दाखिल खारिज वाद को निरस्त कर दिया जा रहा है। फलस्वरूप रैयतों को पुनः अलग से दाखिल खारिज के लिए jharbhoomi पोर्टल पर आवेदन करना पड़ता था। इससे जो है रैयतों को काफ़ी अनावश्यक परेशानी भी होती थी और जो है दाखिल खारिज की प्रक्रिया को सुलभ, सरल और पारदर्शी बनाने हेतु जो है suo moto mutation की प्रक्रिया जो है ये झारखंड सरकार के द्वारा शुरू की गई है। इसका कि क्या कुछ उद्देश्य है, तो यहाँ पर जो है suo moto mutation का उद्देश्य है कि इसका मुख्य उद्देश्य भूमि के निबंधन के बाद आम जनता को पारदर्शी तरीके से जो है सुलभतापूर्वक दाखिल और खारिज अपने ज़मीन का कर सके, इसके लिए जो है ये प्रक्रिया चालू की गई है। suo moto mutation प्रक्रिया का कुछ परिचय हम लोग जान लेते हैं। तो देख सकते हैं, दाखिल खारिज की प्रक्रिया को सुलभ, सरल एवं पारदर्शी बनाने के लिए जो है स्टेट एनआईसी रांची एवं जो है एनजीडीआरएस पुणे की टीम द्वारा जो है पोर्टल एवं jharbhoomi पोर्टल में आवश्यक तकनीकी परिवर्तन किए हैं, जिसके बाद अब जो है निबंधित विलेख यानी डीड रियल टाइम बेसिस पर jharbhoomi पोर्टल में संबंधित अंचल अधिकारी के लॉगिन में प्रसिद्ध हो जाएगा। इसके बाद जो है आवेदक को एक एसएमएस के माध्यम से दाखिल खारिज वाद संख्या की सूचना प्राप्त हो जाएगी और जो है इसके बाद आवेदक जो है दाखिल खारिज के निष्पादन की अद्यतन स्थिति को ट्रैक कर पाएंगे, यानी दाखिल खारिज आपका किस तरह हुआ या नहीं, कहाँ पर पेंडिंग है, ये सारी जानकारी आप जो है अपने मोबाइल पर पा सकते हैं। जिस प्रकार से पहले जो है आपको पता होगा कि आय जाति आवासीय बनाने के लिए विभागीय चक्कर लगाना पड़ता था, लेकिन आप जो है प्रज्ञा केंद्र के माध्यम से आप जो है ऑनलाइन फिलअप करते हैं, उसके बाद जो है आपका बिना कोई विभागीय चक्कर के ही आपका आय जाति आवासीय बन जाता है और उसको आप ट्रैक भी कर सकते हैं कि आपका कहाँ पर पेंडिंग है या क्यों रिजेक्ट हुआ है। उसी प्रकार से ये जो है दाखिल खारिज की प्रक्रिया को भी बनाया जा रहा है। देख सकते हैं suo moto mutation के फायदे क्या कुछ है, तो बहुत सारे फायदे हैं इसके कहा जाए तो, और आम जनता को इसका फ़ायदा मिलने वाला है। क्या कुछ देखिए, एक नंबर का आता है कि भूमि के निबंधन के बाद दाखिल खारिज के लिए अलग से आवेदन देने की जरूरत नहीं पड़ेगी एवं अंचल कार्यालय का चक्कर भी नहीं लगाना पड़ेगा। दूसरा है कि भूमि के निबंधन के बाद स्वतः ही रियल टाइम आधार पर दाखिल खारिज के लिए संबंधित अंचल अधिकारी को म्यूटेशन के केस नंबर के साथ सभी दस्तावेज भेजे जाएंगे। उसके बाद जो है क्या कुछ इसका फायदा होगा कि आवेदक को एसएमएस के माध्यम से दाखिल खारिज वाद संख्या प्राप्त होगी, यानी जो आप जो दाखिल खारिज किए हैं उसकी जो वाद संख्या है वो आपके मोबाइल नंबर पर जो है पता प्राप्त हो जाएगा। आवेदक को जो है लेटेस्ट स्थिति आप प्राप्त कर सकते हैं jharbhoomi पोर्टल पर, यानी jharbhoomi का जो पोर्टल है यहाँ पर देख रहे हैं, इस पर जो है आप अपने भूमि का ट्रैक कर सकते हैं कहाँ पर वो पेंडिंग है, कहाँ तक वो पहुँची है, म्यूटेशन से रिलेटेड सारी जानकारी आपको मिलती रहेगी। तो ये कुछ है दोस्तों suo moto mutation प्रक्रिया की कुछ फ़ायदे और इससे रिलेटेड जो कुछ जानकारियाँ जो आप लोगों के लिए आने वाले एग्जाम के लिए हो सकता है कि पूछा जा सकता है कि ये क्या कुछ है, तो ये सब बेसिक जानकारियाँ हैं और ये जो आप अपने डेली लाइफ में भी इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। धन्यवाद, जोहार, जय हिंद।